Assalamu alaikum, welcome back to my channel. आज मैं आपको सिखाने वाली हूँ बहुत ही सिंपल, इजी और ब्यूटीफुल Neck design. तो इस Neck design को बनाने के लिए हमें बस थोड़े से फैब्रिक की ज़रूरत होती है। तो मैंने यहाँ पे जो है वो पैंट का फैब्रिक लिया है जिसकी चौड़ाई तीन इंच के करीब में है और लंबाई हम उतनी रखेंगे जितनी हमें जो है इसके अंदर पैटर्न बनानी है। तो मैं बाद में आपको इसकी लंबाई बता दूँगी जब मैं नेक की कटिंग करूँगी। तो यहाँ पे हम पहले इस स्ट्रिप को इस तरह फोल्ड करेंगे और एक स्केल लेंगे और स्केल की जितनी भी चौड़ाई है उस हिसाब से हम यहाँ पे निशान लगाएंगे। तो यहाँ पे मैंने ये स्केल ली है, तो इसके बराबर रखते हुए हम यहाँ पे निशान लगाएंगे। तो यहाँ पे मैंने एक स्ट्रिप पे निशान लगा दिया है, यहीं पे हम सिलाई लगाएंगे। तो इसी तरीके से हमें जो है दो स्ट्रिप को रेडी कर लेना है हमारी Neck design बनाने के लिए। और सिंपल एक स्टिच हम यहाँ पे करेंगे। अब दूसरी स्ट्रिप लेंगे और यहाँ पर भी मैंने पहले से ही निशान लगा दिया है, सेम उसी निशान के ऊपर हम सिलाई लगाएंगे। हमने निशान इसलिए लगाया ताकि हमारी जो ये स्ट्रिप है जब हम इसे अटैच करें नेक में तो वो इक्वल हमें दिखाई दे बाहर की तरफ। तो यहाँ पे ये हमारी स्ट्रिप जो है वो रेडी हो चुकी है। इसके बाद आप चाहें तो इस पर प्रेस करके इसे बिठा सकते हैं। अब हम यहाँ पे हमारी शर्ट लेंगे। इसके ऊपर मैंने पहले से ही नेक ड्रॉ किया है, लेकिन मैं आपको दोबारा से बता देती हूँ मैंने किस तरह इस पर नेक को ड्रॉ किया है। तो यहाँ ऊपर से हमें नेक की लंबाई ले लेनी है। तो मैं यहाँ पे 14 इंच तक रखूँगी और स्ट्रिप देखिए मैंने जो कट की है उस हिसाब से ये सही है। आपको इससे अगर कम करना है तो आप 12 भी रख सकते हैं, 15 भी रख सकते हैं। तो हम यहाँ पे 14 इंच पे निशान लगा रहे हैं। उसके बाद में हम यहाँ पे नेक की चौड़ाई ले लेंगे। तो इसमें आपको जो है हाफ़ इंच एक्स्ट्रा लेना होगा। तो तीन की बजाय हम यहाँ पे साढ़े तीन इंच तक रख रहे हैं और यहीं पे रखने के बाद में हम क्रॉस करके निशान लगाएंगे, लेकिन नीचे से हमने यहाँ पे हाफ़ इंच तक ले लिया है। तो उस हिसाब से हम यहाँ पे नीचे चौड़ाई देंगे। तो हाफ़ इंच मैंने यहाँ पे मार्क किया नीचे की तरफ। तो हम यहाँ पे वी शेप में निशान लगा देंगे। अब हम नेक की कटिंग कर लेंगे। तो जो हमने निशान लगाया है उसी हिसाब से हम यहाँ पे कटिंग करेंगे। और यहाँ पे आपको जो है हाफ़ इंच से ज़्यादा नहीं रखना है, नहीं तो आपका जो Gale ki design है वो अच्छी नहीं बनेगी। बस हाफ़ इंच हम करेंगे, खोलने के बाद ये एक इंच तक हमें मिल जाएगा। तो नेक हमने कट कर दिया। अब हमें जो है वो बैक नेक की थोड़ी सी कटिंग इसमें देनी है। तो मैंने बैक वाली पीस नीचे रख दी है, देखिए इस तरीके से। अब हम इसमें जो है वो लेंथ लेंगे नेक की। तो यहाँ पे मैं तीन इंच रख रही हूँ। इस हिसाब से हम यहाँ पे गोलाई दे देंगे और फिर हम इसकी कटिंग कर लेंगे।
और इसी के साथ में हम जो है वो नेक पे लगाने के लिए स्ट्रिप भी कट कर देंगे। तो मैंने यहाँ पे देखिए स्ट्रिप को कट कर दिया है गोलाई में। अब यहाँ पे इसे हम बनाएंगे तो उसके बनाने के लिए हम यहाँ पे किनारी पर से फोल्ड करके सबसे पहले सिलाई लगा देंगे। उसके बाद में इस पट्टी को हम हमारे नेक पे अटैच करेंगे। देखिए इस तरीके से मैंने इसे रेडी किया है। अब हम यहाँ पे बैक वाला पीस लेंगे हमारी शर्ट का और फिर इसे हम अटैच कर देंगे यहाँ पे। तो मैं आपको जो है वो बहुत ही स्लो में बता रही हूँ ताकि आप लोग आसानी से समझ सकें। जो बिगिनर्स है, जिसे नहीं आता है, उनके लिए जो है वो बहुत ही आसान तरीके से आ, मैंने इसके अंदर नेक बनाने का तरीका बताया है। तो इस तरीके से आप घर पे जो है वो डिज़ाइनर नेक तैयार कर सकते हैं। अगर आपके पास थोड़ा सा फैब्रिक बचा है आपके प्लाजो पैंट में से, तो आप जो है उसे यूज़ करके काफ़ी अच्छा नेक बना सकते हैं। तो यहाँ पे नेक को हमने अटैच किया है, उसके बाद में हम यहाँ पे कट लगा देंगे ताकि हम बाद में इसे अच्छे से पलट सकें। अब हम फ्रंट नेक लेंगे और जो हमने स्ट्रिप को रेडी किया था वो हम इसके ऊपर रखेंगे। तो सबसे पहले हम एक स्ट्रिप को साइड में रखेंगे और थोड़ा सा हम एक्स्ट्रा ऊपर की तरफ निकालते हुए रखेंगे ताकि जब हम इसे टर्न करें तो छोटी या बड़ी ना हो। तो यहाँ पे जो सिलाई हमने लगाई है सेम उसी के ऊपर दोबारा से हम सिलाई लगाएंगे और जहाँ तक हमने कट लगाया था बस वहीं तक हमें यहाँ पे अटैच करना है। इसके बाद में हम इसके सामने वाली जो स्ट्रिप है वो भी हम लगा देंगे। सेम इसी तरीके से हमें लगा देना है। तो इसे भी हम देखिए यहाँ तक ही लगाएंगे जहाँ तक हमने नेक की कटिंग की थी। अब इतना करने के बाद में हम इसे यहाँ से जो है वो पलट देंगे। देखिए इस तरीके से आपको टर्न कर देना है और प्रेस से हम अच्छी तरह से बिठा लेंगे और ये जो हमारी एक्स्ट्रा स्ट्रिप रहेगी वो हम अंदर की तरफ कर देंगे। तो सामने वाली स्ट्रिप को भी हम इसी तरीके से जो है वो पलट देंगे। तो यहाँ पे जो नीचे का हिस्सा है आपको हल्का सा कट लगाना होगा ताकि इसके अंदर फिनिशिंग आ जाए। देखिए यहाँ पे मैं दोबारा आपको बता देती हूँ, दूसरी तरफ से भी हमें कट करना है, लेकिन बहुत ही हल्का सा हम कट लगाएंगे, बहुत बड़ा कट हमें नहीं करना है। और इस स्ट्रिप को हम अंदर की तरफ कर देंगे। तो देखिए हमने जो नेक की कटिंग की थी हाफ इंच हमने एक्स्ट्रा रखा था, क्योंकि जब हम ये स्ट्रिप को लगाएंगे तो हमारी जो नेक की चौड़ाई है वो बैलेंस हो जाएगी। अब यहाँ पे इसे बराबर करेंगे तो ये जो हमारी स्ट्रिप है वो एक के ऊपर एक थोड़ा सा आ जाएगी और यहाँ बिल्कुल साइड से हम इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे।
और यहाँ पे नीचे वाला जो हिस्सा है इसे आपको जो है वो अच्छे तरीके से बना लेना है। यानी स्ट्रिप को हम पहले सही कर लेंगे यहाँ पे, और सामने वाले हिस्से पे यहाँ पे जो कपड़ा है इसे अंदर की तरफ थोड़ा सा फोल्ड करेंगे और इसे हम बराबर कर देंगे। देखिए कुछ इस तरीके से हमें करना है। तो कपड़े को अगर आप बराबर करेंगे तो इसके ऊपर सिलाई बहुत ही अच्छी तरीके से आ जाएगी। और जब भी आप जो है वो नेक को सेट करें तो सुई को जो है वो अंदर की तरफ ही रखें ताकि आपकी जो सिलाई है वो ऊपर नीचे ना हो। तो इस तरीके से हम इसके अंदर सिलाई लगा देंगे और जो भी एक्स्ट्रा स्ट्रिप हमारी है इसे हम कट करके निकाल देंगे। तो हमारी जो है स्ट्रिप यहाँ पे देखिए लग चुकी है कुछ इस तरीके से। अब हमें जो है इसमें बीच में एक फैब्रिक को अटैच करना है। तो सबसे पहले आपको जो है यहाँ पे हाफ इंच मार्क कर देना जो कि शोल्डर में जाएगा। उसके बाद में नेक की लेंथ आपको जितनी रखनी है आप रख सकते हैं, यानी जितना आपको ओपन नेक रखना है। यहाँ पे मैंने सेवन इंच पे निशान लगाया है। तो जितना आपकी यहाँ पे एक तरफ की लेंथ होगी सेम उतनी ही आपको दूसरी तरफ भी मार्किंग करनी होगी। देखिए मैंने यहाँ पे इस तरीके से कुछ मार्क किया। बाद में हम मेजर टेप को सीधा रखेंगे ताकि हमारा जो ये मार्किंग है वो बिल्कुल सीधी रहे। तो यहाँ पे हमने निशान लगा दिया है। अब इस नेक को हम इसी तरीके से रखेंगे और जितना भी बीच में गैप रहेगा उस हिसाब से हम फैब्रिक को इसमें अटैच करेंगे। तो ये मेरे पास बचा हुआ फैब्रिक है और मैंने सेम शर्ट का फैब्रिक इसके अंदर लिया है। हाफ फोल्ड करेंगे हम और इसके अंदर इस तरीके से रख देंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसे इसमें रख दिया है और जहाँ पे हमने निशान लगाया था बस वहीं तक हमें इसे अटैच करना है। तो देखिए कुछ इस तरीके से ये दिखाई देगा। तो हम जो है इस फैब्रिक को थोड़ा सा नीचे की तरफ ही रखेंगे क्योंकि लास्ट में हम इसके ऊपर लेस लगाने वाले हैं। तो यहाँ पे एक सिलाई लगा देंगे हम और सिलाई भी आपको बस उसी पे लगाना है जो पहले आपने सिलाई लगाई है। अलग से आपको उसके बिल्कुल पास से नहीं लगाना है, बल्कि उसी के ऊपर आप सिलाई लगाएंगे ताकि वो बिल्कुल पता ना चले। इस तरह का Neck design जो है वो बहुत ही आसानी से बन जाता है। देखने में मुश्किल लगता है लेकिन ज़रा भी मुश्किल नहीं है। इसे हम बहुत ही आसानी से घर पे बना सकते हैं। और यहाँ पे इसे हम टर्न करेंगे और जो ये एक्स्ट्रा फैब्रिक है ये सब हम कट करके अलग कर देंगे। तो हाफ या फिर पौना इंच तक हम छोड़ते जाएंगे और इसे बहुत ही सफाई से हम कट करेंगे। तो एक्स्ट्रा जो है हम यहाँ पे निकाल देंगे। तो देखिए यहाँ पे इतना करने के बाद में आप इसके ऊपर प्रेस कर दीजिए एक बार। अब जो है हम यहाँ पे शोल्डर को जॉइंट करेंगे।
तो शोल्डर जॉइंट करने का तरीका मैं आपको बताती हूँ। बैक वाला पीस हम लेंगे, इसके ऊपर रखेंगे और जो हमने गले की पट्टी लगाई थी उसे हम फ्रंट वाले हिस्से पे आगे की तरफ रखते हुए देखिए घुमा के फिर सिलाई लगाएंगे। तो देखिए कुछ इस तरीके से आपको रखना है, शोल्डर को बराबर रखते हुए इस पट्टी को हम उसके ऊपर रख देंगे, यानी फ्रंट वाले पीस के ऊपर आपको बैक वाले गले की पट्टी को रखना है और फिर इसके ऊपर डबल सिलाई लगाना है। तो इस तरीके से अगर आप शोल्डर को जॉइंट करते हैं तो बहुत ही फिनिशिंग के साथ आपका ये शोल्डर जॉइंट होता है। देखिए कुछ इस तरीके से आपको रखना है और फिर सिलाई लगानी है। तो शोल्डर को हमने जॉइंट कर दिया है और नेक को हम इस तरह पलट देंगे और बाद में इसके ऊपर हम एक सिलाई लगा देंगे। अब इसके ऊपर हम जो है वो लेस लगाने वाले हैं, आप चाहें तो सिंपल भी इस तरह रख सकते हैं। तो लेस को पहले हम यहाँ पे मेजर कर लेंगे कितनी हमें लंबाई में ज़रूरत है, उस हिसाब से हम यहाँ पे कट कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने देखिए लेस को कट कर दिया है। अब हम लेस को अंदर की तरफ लगाएंगे। तो यहाँ पे जो हमने फैब्रिक लगाया था उसके नीचे हमें लेस को रखना है दोनों तरफ से और इस पट्टी को उठाते हुए यहाँ पे हम इसे अटैच करेंगे। और इस लेस में जो यहाँ पे नेट बनी हुई वो मुझे हल्की सी दिखानी है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे नेट को कुछ इस तरीके से रखा है। तो यहाँ पे हमने इसे देखिए अटैच कर दिया है। अब इसे हम इसके ऊपर रखेंगे और यहाँ पे साइड से हम सिलाई लगाएंगे ताकि हमारी जो लेस का साइड वाला हिस्सा है वो बिल्कुल भी दिखाई ना दे। दोनों तरफ हमें जो है इसी तरीके से सिलाई लगा देनी है इसके ऊपर। तो एक तरफ मैंने लगा दी सिलाई, यहाँ पर भी हम सिलाई लगा देंगे। अब आप चाहें तो ऐसे भी इसे छोड़ सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं किनारे पर भी एक सिलाई लगा रही हूँ। तो सिलाई लगाने की वजह से ये नेक का जो डिज़ाइन वो थोड़ा सा अलग आपको दिखाई देगा। तो देखिए यहाँ पे हम इस किनारे पर से बिल्कुल सेम कलर का हमने धागा यूज़ किया है। जो स्ट्रिप हमने यहाँ पे लगाई है पिंक कलर की, तो सेम धागा भी हमने वही कलर का लिया है ताकि वो दिखाई ना दे, लेकिन ये स्ट्रिप जो है इसके ऊपर बिल्कुल अटैच दिखाई दे। तो आप देख सकते हैं हमने ये Neck design जो है बहुत ही आसान तरीके से रेडी किया। उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए दुआओं में याद रखें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।